तो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो यार आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा डिमांडेड होने वाला है। आ, मेरी पिछली कुछ वीडियोस के टॉप कमेंट्स हमेशा यही होते थे कि jee 2026 वाले बच्चों के लिए जो अभी 11th में आ रहे हैं उनके लिए थोड़ी सी मैं टिप्स दे दूँ। तो यार फाइनली आज की वीडियो में मैं वो सब करने वाला हूँ। तो मैं अपनी तरफ से सारी बेस्ट वही गाइडेंस दूंगा जिससे आप अपनी 11th क्लास को बहुत अच्छी तरह से कंप्लीट कर सकते हो एंड बहुत बच्चों से आगे भी निकल सकते हो इसके बेसिस पर। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना एंड, uh, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो ऑल्सो यार जो लोग अभी मेरी तरह 12th में जा रहे हैं, आप लोग अपनी 11th की मिस्टेक्स को कमेंट्स में बता सकते हो सो that juniors आपकी मिस्टेक्स से सीखें एंड आप अगर उनको गाइड करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। तो यार मैं थोड़े पॉइंट वाइज बताऊंगा आप लोगों को इस वीडियो में। तो सबसे पहले पॉइंट पे आते हैं कि हमें कोचिंग कौन सी ज्वाइन करनी चाहिए, ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन। तो यार मेरा तो दोनों के साथ ही एक्सपीरियंस रह चुका है। 11th की स्टार्टिंग में मैं एक ऑफलाइन कोचिंग जाता था, हमारे यहाँ की एक लोकल कोचिंग थी, बट मैंने एक महीने के बाद वहाँ से ड्रॉप कर दिया एंड मैं ऑनलाइन पे शिफ्ट हो गया। तो यार अगर मैं आपको अपना पर्सनल रिव्यू बताऊँ तो मेरे अकॉर्डिंग अनटिल एंड अनलेस अगर आप किसी बहुत अच्छी कोचिंग के टॉप बैच में हो, आपको ऑनलाइन ही प्रेफर करना चाहिए। अगर आप डिसिप्लिन वे में घर पे रहकर, अ, पढ़ाई कर सकते हो रेगुलरली तो यार ऑनलाइन के बहुत ज़्यादा फायदे हैं आपके लिए। लो कॉस्ट होने वाला है, वही सेम ऑफलाइन वाला कंटेंट आपको ऑनलाइन में मिलेगा। तो इसलिए मैं तो यही मानता हूँ अगर आप पढ़ सकते हो अच्छे से घर पे रह के तो ऑनलाइन आपके लिए बेस्ट होगा। तो यार नेक्स्ट चीज़ इसमें हम में से बहुत लोग गलतियां कर देते हैं वो एक अच्छा स्टडी मटेरियल को सिलेक्ट करना। तो देखो जो सबसे पहला मटेरियल आपके लिए नेसेसरी है वो है आपके क्लासेस अटेंड करना जिस भी कोचिंग के आप कर रहे हो, एंड वो जो भी आपको होमवर्क डीपीपीज या जो भी आपको देते हैं होमवर्क में वो पूरा कंप्लीट करना, ये फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी होनी चाहिए। फिर उसके बाद आपको modules या फिर बुक्स जो भी आपको करनी है वो आप कर सकते हो। एंड मैं अगर आपको अपनी प्रेफरेंसेस बताऊं तो सबसे पहले मॉड्यूल जो मैंने करा था वो मैंने pw का ही मॉड्यूल करा था जहाँ से मैं पढ़ रहा था। एंड फिर बुक्स के नाम पर मैंने, अ, फिजिक्स में करी थी Cengage, Maths में मैंने थोड़ी बहुत जगह Cengage करी एंड chemistry में कुछ स्पेसिफिक बुक मैंने नहीं करी थी। फिर यार नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपको PYQs करने ही करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। जैसे आप कोई चैप्टर पढ़ते हो आपको उसके मेंस और एडवांस दोनों के क्वेश्चंस करने हैं। स्टार्टिंग में हो सकता है कि क्वेश्चंस ना सॉल्व हों, पर आपको धीरे धीरे ट्राई करते रहना है, आपसे ज़रूर सॉल्व होंगे। एंड मैंने प-, पर्सनली PYQs के लिए जो मटेरियल यूज़ किया था वो मैं आपको बता देता हूँ। तो PYQs के लिए मैंने स्पेसिफिकली ये वाली बुक सॉल्व करी थी। मेंस के लिए, अ, लास्ट 5 ईयर के PYQs के लिए मेरे पास ये वाली बुक्स थी pw की। इसमें एडवांस के भी क्वेश्चंस कवर थे लास्ट 5 ईयर के, बट फिर स्पेसिफिकली एडवांस के, अ, क्वेश्चंस करने के लिए मैंने ये वाली बुक ली थी। इस एडवांस वाली बुक की सबसे अच्छी बात मेरे को ये लगी कि इसमें सारे questions chapter wise and topic wise divided थे एंड इसमें सारे क्वेश्चंस का भी एनालिसिस दिया था। लाइक इस क्वेश्चन में लिखा है कि कितने परसेंट बच्चों ने इसको सही किया था एक्चुअल एग्जाम में, कितनों ने इसको गलत किया था, जिससे आपको पता चलता है कि क्या, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एक्चुअल एडवांस में। बुक में आपको क्वेश्चंस के साथ, अ, लास्ट 5 ईयर के पेपर का एनालिसिस भी मिल रहा था चैप्टर वाइज, कि क्या इससे आपको ये पता चलता है कि कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा हाई वेटेज है एंड किस पे आपको फोकस करना है अच्छे से।
सभी क्वेश्चन के डिटेल में सॉल्यूशंस भी मेरे को इस बुक में मिल रहे थे, इसीलिए मैंने इसको प्रेफर करा। सो गाइस, सभी टीचर्स के अकॉर्डिंग PYQs की बुक आपके पास डे वन से होनी चाहिए एंड ये आपको बहुत हेल्प करेगी। मैंने पर्सनली यही यूज़ करी थी, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है एंड बाय करते हुए आपको डिस्काउंट चाहिए होगा तो pw पर मेरा कूपन कोड यूज़ करना I A V one fifty, इससे आपको डिस्काउंट मिलेगा। All the best. तो देखो यार, मटेरियल की तो हमने बात कर ली, अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं कि कौन बेस्ट टीचर्स होने वाले हैं आपकी JEE preparation के लिए। तो देखो यार, आपको बहुत लोग बोलेंगे कि टीचर का ज़्यादा रोल नहीं होता एंड आप किसी भी टीचर से पढ़ सकते हो। तो देखो यार, पहले तो मैं भी इस बात पे एग्री करता था, बट अब मुझे लगता है ये बात पूरी तरह से सही नहीं है। स्पेशली किसी और सब्जेक्ट में हो ना हो, बट chemistry में टीचर का रोल बहुत ज़्यादा होता है। Because chemistry mainly ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आपने कॉन्सेप्ट्स और क्लास के इलस्ट्रेशंस को अच्छे से समझ लिया तो आपके मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अनलाइक मैथ्स एंड physics में आपको थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा जो टफ क्वेश्चन होते हैं, बट chemistry आपकी ईजिली हो सकती है अगर आपने अच्छे टीचर से पढ़ा है। एंड पर्सनली मेरी भी फिजिकल chemistry पहले बहुत ख़राब हो गई थी because of my teacher. पहले मुझे भी लगता था कि मेरी गलती है, मेरे से एडवांस के क्वेश्चन नहीं हो रहे, मैंने अच्छे से नहीं पढ़ा। बट जब मैंने नए टीचर से पढ़ना शुरू किया जो कि एडवांस से भी ऊपर लेवल के थे, तब मुझे पता चला वो गलती मेरी नहीं थी, वो मेरे पुराने टीचर की गलती थी। उन्होंने बहुत सारे कॉन्सेप्ट स्किप करे थे। तो यार मैं आपको कुछ टीचर्स के नाम बता देता हूँ जिनसे पर्सनली मैंने पढ़ा एंड मुझे सच में लगा कि ये एडवांस लेवल के टीचर्स हैं। एंड I know और भी बहुत सारे टीचर्स हैं जो कि एडवांस लेवल के हैं, बट अब मैंने उनसे नहीं पढ़ा है तो मैं उनको रेकमेंड नहीं कर पाऊंगा, तो आप लोग ऑफेंड मत हो जाना। मैं सिर्फ उन्हीं टीचर्स का नाम बताऊंगा जिनसे मैंने पर्सनली पढ़ा है। तो सबसे पहले फिजिकल chemistry में यार आप अगर एक एक सर के लेक्चर्स और शीट्स का जुगाड़ कहीं से कर सकते हो तो उनसे बेस्ट चीज़ कोई नहीं रहने वाली है। वो सच में गॉड ऑफ फिजिकल chemistry है, आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो, आपको उनका नाम मिलेगा। यार ऑर्गेनिक chemistry में मेरे favourite teacher Rohit Agarwal sir आपके लिए बेस्ट रहेंगे। ये सिर्फ मैं नहीं बोल रहा हूँ, जितने भी लोगों ने JEE एडवांस क्वालिफाई करा है pw से, सबने आर ए सर का नाम लिया एंड आप बस उनसे पढ़ना, उनका सारा मटीरियल फॉलो करना, आपकी ऑर्गेनिक बेस्ट होने वाली है। इनऑर्गेनिक आप पढ़ सकते हो अमिताभ शर्मा सर से। फिर मैथ्स जिनसे मैंने पढ़ा था वो थे Tarun Khandelwal sir, and seriously वो भी मेरे फेवरेट टीचर ही हैं, उन्होंने बहुत ही अच्छे लेवल पे हमें मैथ्स पढ़ाई है, तो आप उनसे कर सकते हो। साथ में pw में Sachin sir and Ashish Agarwal sir भी हैं, तो आप अपनी प्रेफरेंस से डिसाइड कर लो, पर मैंने तरुण सर से पढ़ा तो मैं उनको ही रेकमेंड करूंगा। फिर physics के लिए आप शिवेंदु मिश्रा सर या फिर राजवंत सर को प्रेफर कर सकते हो। तो देखो जो मेजर पॉइंट्स थे वो हमने कवर कर लिया। अब हम थोड़ी सी जनरल बातें कर लेते हैं कि कैसे आपको अपनी 11th class में पढ़ाई करनी चाहिए जिससे आपकी 11th बहुत अच्छे से जाए। सबसे पहली बात मैं फिर से वही बोलूँगा कि जो आप स्टडी मटेरियल सेलेक्ट कर रहे हो, आपको एक पर्टिकुलर सेट ऑफ बुक्स लेनी है, आपको बहुत सारी बुक्स पे नहीं भागना है। एक पर्टिकुलर सेट को लो एंड उसी को साल भर अच्छे से उसको पढ़ो। तो यार एक और बहुत बड़ी गलती है जो कि हम में से बहुत लोग कर देते हैं, मैंने पर्सनली इसको अवॉइड करा था कि हम पूरा दिन लेक्चर्स ही देखते रहते हैं, थ्योरी पढ़ते रहते हैं एंड क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए टाइम ही नहीं निकालते। तो यार ये मिस्टेक आपको बिल्कुल नहीं करनी है। आप जब भी लेक्चर देख रहे हो आपको लेक्चर के साथ साथ नोट्स बनाने हैं, वरना मैक्सिमम लोग बाद में नोट्स बनाते हैं तो उससे बहुत टाइम वेस्ट होता है। तो वो टाइम आप प्रैक्टिस में यूटिलाइज करो एंड पूरा दिन लेक्चर्स मत देखते रहो।
प्रैक्टिस करो, मॉड्यूल से करो, बुक से करो या PYQs करो, तो उससे आपको ज़्यादा एफिशिएंट पढ़ाई आपकी होने वाली है। एंड एक और चीज़ है यार, आप लोग ना डेली टारगेट्स बनाया करो, ये चीज़ मुझे बहुत हेल्प करती है। वरना आप क्या है रैंडमली पढ़ाई करते रहोगे, उसका ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। आप डेली टारगेट बनाओ कि आज मुझे ये चैप्टर पढ़ना है इस सब्जेक्ट में, उससे आपका वो दिन बहुत अच्छे से एफिशिएंटली यूटिलाइज हो पाएगा। फिर यार नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ मेरे अकॉर्डिंग है कि जब भी आपकी कोचिंग में कोई भी मॉक टेस्ट हो या AITS हो, उसको कभी भी स्किप मत करना। डजेंट मैटर आपका रिवीजन उसके लिए अच्छे से हुआ हो या नहीं, बिकॉज अगर आपको एक बार टेस्ट स्किप करने की आदत लगी फिर आप पूरे टाइम वही करते रहोगे। एंड टेस्ट ना देना एक बहुत बड़ी मिस्टेक है, बिकॉज टेस्ट से ही आपको पता चलेगा कि आप जो पढ़ रहे हो उसको आप स्कोर में भी कन्वर्ट करते हो कि नहीं। एंड टेस्ट देने से आपको पैटर्न का पता चलेगा पेपर को कि कैसे पेपर को अटेम्प्ट करते हैं एंड क्या स्ट्रेटजी रहनी चाहिए वाइल अटेम्प्टिंग द पेपर। तो टेस्ट देना भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको आप हमेशा देते रहना। एंड यार बहुत बार ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे टेस्ट में अच्छे मार्क्स ना आए, स्पेशली जो एडवांस लेवल के टेस्ट होते हैं उसमें। तो यार डीमोटिवेट बिल्कुल मत होना है। एंड ये बात याद रखो कि अभी टेंथ क्लास नहीं है कि तुमने सब कुछ पढ़ लिया तो टेस्ट में नंबर आ ही जाएंगे। तुम्हें बस अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखनी है, धीरे धीरे टेस्ट में मार्क्स इंप्रूव होते रहेंगे। तो यार जो लास्ट एडवाइस मैं तुम्हें यही दूंगा कि यार 11th क्लास में कंसिस्टेंटली पढ़ाई करना, बिकॉज मैक्सिमम बच्चे 11th क्लास में बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करते हैं। तुम आज देखोगे, आज हमारी 11th क्लास खत्म हो रही है तो मैक्सिमम जगह के कमेंट सेक्शन में बच्चे यही लिखते रहते हैं कि हमने 11th वेस्ट कर दिया, 11th में पढ़ा नहीं। अगर तुम्हें उस कैटेगरी में नहीं आना है तो तुम्हें बस 11th में अच्छे से पढ़ना है। I know it is not easy, मुश्किल होता है काफ़ी, थोड़े टाइम के बाद ज़्यादा मुश्किल लगने लगती हैं चीज़ें, बट आपको उसी चीज़ से फाइट करना है, आपको बस पढ़ते रहना है, अपना काम करते रहना है, आपकी 11th बहुत अच्छे से जाने वाली है। फिर यार नेक्स्ट चीज़ मैं यही बोलूँगा कि पढ़ाई का ज़्यादा स्ट्रेस मत लेना, थोड़ी बहुत साथ में एंजॉयमेंट करते रहना। इसके लिए तुम ऐसा कर सकते हो कि जैसे ऑल्टरनेट संडेज पर अपने दोस्तों के साथ थोड़ा बहुत घूम लिए, पेरेंट्स के साथ घूम लिए दो तीन घंटा, उससे माइंड फ्रेश हो जाएगा। एंड एक ऐसी चीज़ रखा करो जैसे कोई स्पोर्ट हो सकता है या कुछ भी, जिससे आपका माइंड हमेशा फ्रेश रहे। जैसे मेरे लिए ये यूट्यूब चैनल था, मैं इस पर हफ्ते की एक दो वीडियोज़ डालता था तो मुझे अच्छा लगता था, तो वैसे आपके लिए भी कुछ हो सकता है। तो यार अगर तुमने वीडियो को एंड तक देखा है तो उसके लिए thank you very much, and I hope इस वीडियो ने तुम्हारी काफ़ी हेल्प करी होगी एंड आगे भी करेगी। एंड तुम मेरे से ज़्यादा अपने टीचर्स की एडवाइसेस फॉलो करना, एंड I know तुम्हारे टीचर्स भी यही एडवाइस करेंगे जो मैंने बोला है तुम लोगों को, बिकॉज मैंने भी उन्हीं से सीखा ये सब एंड तभी तुम लोगों को बता पा रहा हूँ। तो यार ऑल द बेस्ट तुम्हारी 11th क्लास के लिए, अच्छे से पढ़ाई करना एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपको अच्छी अच्छी वीडियोज़ यहाँ पर मिलती रहेंगी।